मूवी शुरू होती है। हम एक डफी नाम के एक आदमी को देखते हैं जो एक बार में जाता है। वहाँ उसकी नज़र कुछ जुआ खेल रहे लोगों पर पड़ती है। उनको देखकर वो भी उनके साथ एक खेल खेलने का डिसाइड करता है, लेकिन डफी के पास जुआ खेलने के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए वो अपनी घड़ी दांव पर लगा देता है। कुछ खेलों के बाद डफी उन सभी को हरा देता है। इस हार से नाराज़ होकर वो सभी मिलकर डफी पर हमला कर देते हैं, लेकिन डफी कोई कच्चा खिलाड़ी नहीं था, वो कुछ ही पलों में उन सभी को धूल चटा देता है। इसी बीच मैक्स, जो दो दिन पहले जेल से छूटकर आया है, वो डफी को देखता है। अब बाहर से निकलने के बाद डफी एक होटल में जाता है क्योंकि उसके पास अपना खुद का घर नहीं था। दरअसल डफी एक एक्स मरीन कमांडो था, जिसने अफ़गानिस्तान में अपने कई साथियों को खो दिया था। उसकी टीम में केवल वो और उसका दोस्त डॉन है, और वो ही अफ़गानिस्तान से ज़िंदा लौट पाए थे। अब सुबह मैक्स होटल में डफी से मिलने आता है, लेकिन डफी मैक्स से बात करने में दिलचस्पी नहीं रखता है। लेकिन फिर मैक्स उसे खाना खिलाने का ऑफ़र देता है, जिसके बदले में डफी उसकी बात सुनने के लिए राज़ी हो जाता है। जिसके बाद दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और वहाँ मैक्स डफी की बहुत तारीफ़ करता है। वो कहता है कि तेरे हाथ में तो जादू है दोस्त, हम दोनों मिलकर ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं। पहले तो डफी को उस पर यकीन नहीं हो रहा था, लेकिन फिर मैक्स उसे अपनी बात समझाने के लिए एक जगह पर ले जाता है। वहाँ वो दोनों फॉस्को नाम के एक आदमी से मिलते हैं। फॉस्को अलग अलग जगहों पर जाकर स्ट्रीट फाइट करवाता है। जैसे ही फॉस्को वहाँ पर मौजूद सबको अपने FIGHTER से लड़ने के लिए चुनौती देता है, उसकी नज़र डफी पर पड़ती है। उसे समझ में आ जाता है कि मैक्स उसे यहाँ लड़ने के लिए लाया है, लेकिन डफी उसे लड़ने से साफ़ मना कर देता है। तो सभी लोग उसका मज़ाक उड़ाने लगते हैं। इसी बेइज्जती को देखकर डफी को लड़ना पड़ता है और वो फॉस्को के FIGHTER को आसानी से हरा देता है। तभी उनको पुलिस की सायरन सुनाई देती है। वो दोनों फॉस्को से पैसे लेते हैं और वहाँ से भाग निकलते हैं। रास्ते में मैक्स डफी को उसके हिस्से के पैसे देता है और उससे उसके घर के बारे में पूछता है। डफी उसे अपनी हालत के बारे में बताता है तो मैक्स उसे अपनी सिस्टर के घर पर शिफ्ट करने का फैसला करता है। लेकिन मैक्स की सिस्टर रेचल के घर पहुँचती वो देखते हैं कि रेचल अपने बॉयफ्रेंड को धक्के मारकर घर से निकाल रही है और डफी भी बीच में पड़कर उसके बॉयफ्रेंड को पीटना शुरू कर देता है। असल में रेचल एक विधवा है और वो अपनी बेटी के साथ रहती है। अब अगले दिन मैक्स एक माफिया पार्कर से मिलता है। मैक्स पर पार्कर का बहुत ही बड़ा कर्ज है, जिसे उतारना उसके लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा था। इस कर्ज को उतारने के लिए मैक्स पार्कर के FIGHTER से डफी की लड़ाई करवाने का फैसला करता है। पार्कर भी इसके लिए तैयार हो जाता है क्योंकि उसके पास बहुत सारे ताकतवर फाइटर्स हैं, जिस पर उसे पूरा भरोसा था। इधर डफी घर की सफ़ाई में लगा हुआ था कि तभी रेचल अपनी बेटे के साथ वापस आती है और डफी का इतना अच्छा बर्ताव देखकर वो बेहद खुश हो जाती है और उस रात डफी रेचल और उसकी बेटे के साथ डिनर करता है। उसके थोड़ी देर बाद मैक्स भी वहाँ पर पहुँचता है और वो डफी को पार्कर के बारे में सब बताता है।
डफी सिर्फ़ उसकी मदद करने के लिए ये लड़ाई करने के लिए तैयार हो जाता है। उधर पार्कर रिचल के बॉयफ्रेंड रिक्स से पूछताछ कर रहा होता है। असल में रिक्स पहले पार्कर के लिए काम करता था और गैंग छोड़ने से पहले उसने पार्कर का बहुत सारा पैसा चुरा लिया था। उसी वक्त लिंक्स नाम की एक करप्ट पुलिस ऑफिसर वहाँ पर पहुँच जाती है और वो रिक्स से पूछताछ शुरू कर देती है। पूछताछ के दौरान उसे पता चलता है कि रिक्स ने सारा पैसा अपनी गर्लफ्रेंड रिचल के घर पर छुपा रखा है। ये जानकारी मिलते ही लिंक्स बिना कुछ सोचे समझे रिक्स को गोली मार देती है और पार्कर को रिक्स की गर्लफ्रेंड के बारे में जल्द से जल्द पता लगाने को कहती है। अब अगले दिन मैक्स और डफी अपनी लड़ाई के लिए अरीना में पहुँच जाते हैं। वहाँ पहले से ही लड़कियों की लड़ाई चल रही होती है और वो करप्ट पुलिस ऑफिसर लिंक्स भी वहीं पर मौजूद है। पहली लड़ाई खत्म होने के बाद अब डफी की बारी आती है। मैच शुरू होने से पहले ही फॉस्को सबसे कहता है कि इस आदमी को हल्के में मत लेना, लेकिन इस चेतावनी के बावजूद डफी बड़ी आसानी से अपने दुश्मन को हरा देता है। मैच के बाद जैसे ही मैक्स और डफी वहाँ से निकलने लगते हैं, तभी पार्कर उन्हें अपने सबसे खास आदमी फोर्ड से लड़ने के लिए चुनौती देता है। लेकिन मैक्स जानता है कि फोर्ड बहुत ज़्यादा ताकतवर है और दूसरी तरफ़ उसका कर्जा तो पहली फाइट से ही माफ़ हो गया है, इसलिए वो इस चुनौती को एक्सेप्ट करने से साफ़ मना कर देता है। लेकिन फिर पार्कर कहने लगता है कि अगर तुमने फोर्ड को हरा दिया तो मैं तुम्हें तीन गुना ज़्यादा पैसा दूँगा। पर डफी कहता है कि मैं उस हैवान से लड़ने के लिए तीन गुना नहीं, पाँच गुना लूँगा। पार्कर तो उसके लिए भी तुरंत तैयार हो जाता है। लड़ाई की शुरुआत में फोर्ड पूरी तरह से डफी के ऊपर हावी होता है, पर तभी डफी की आँखों के सामने उसके अफ़गानिस्तान की लड़ाई की नज़ारे सामने आती है और वो अचानक से बहुत ज़्यादा खूंखार हो जाता है। वो एक के बाद एक वार करके फोर्ड को बुरी तरह से पीटता है और आखिरकार एक ज़बरदस्त फाइट के बाद वो मैच जीत जाता है, जिसके बाद घर पहुंचकर मैक्स और डफी बहुत खुश होते हैं। साथ ही मैक्स डफी को अपनी ज़िंदगी में भेजने के लिए भगवान का शुक्रिया अदा करता है, क्योंकि वो जानता है कि उसके बिना वो कभी भी पार्कर का कर्जा नहीं चुका पाता। अब अगले दिन पार्कर लिंक्स को फ़ोन करके रिक्स की गर्लफ्रेंड का पता बताता है, जिसके थोड़ी देर बाद ही पुलिस की एक टीम रिचल के घर पर पहुँच जाती है। पहले तो पुलिस उसे रिक्स के बारे में पूछती है, जिस पर रेचल उन्हें बताती कि हम दोनों का रिश्ता तो काफ़ी पहले टूट चुका है, पर फिर भी पुलिस उसके घर की पूरी तलाशी लेना शुरू कर देती है। असल में वो रिक्स के चुराए हुए पैसों की तलाशी कर रहे थे, लेकिन पूरे घर की अच्छी सी तलाशी लेने के बाद भी उन्हें वहाँ से कोई पैसा नहीं मिला। इसके बाद लिंक्स रेचल को धमकाते हुए एक हफ़्ते में सारे पैसे वापस करने को कहती है और ऐसा ना करने पर वो रेचल और उसकी बेटी को जान से मारने की धमकी देती है। उसी शाम घर पहुँचने पर मैक्स और डफी को पुलिस की इस रेड के बारे में पता चलता है, पर रेचल कहते कि मुझे इन पैसों के बारे में तो कुछ पता ही नहीं है। उसके बाद सुनते ही मैक्स समझ जाता है कि ये पुलिस वाले पार्कर के लिए काम कर रहे हैं और इसलिए वो रेचल और उसकी बेटी को घर पर छोड़कर डफी के साथ सीधा पार्कर से मिलने जाता है। लेकिन पार्कर उनसे कहता है कि ये पैसे तो मुझसे भी ज़्यादा खतरनाक लोगों के हैं, अगर उनको ये पैसे ना मिले तो तुझे तो कोई नहीं बचा पाएगा। तुम्हारी तो बात कोई नहीं मानने वाला। और रिग्स ने मरने से पहले यही कहा था कि उसने सारे पैसे रिचल के घर पर छुपाए हैं और अब वो पुलिस वाले बिना पैसे लिए रेचल और उसकी बेटी को छोड़ने वाले नहीं हैं। तभी पार्कर मैक्स से इस कर्जे को अपने सर पर लेने का सुझाव देता है ताकि वो अपने सिस्टर को बचा सके। पर मैक्स को उस वक्त कुछ समझ में नहीं आता और इसीलिए वो चुपचाप से वहाँ से निकल जाता है। लेकिन ऑफ़िस से बाहर निकलते हुए वो लिंक से मिलता है, जिसे देखकर वो भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। डफी उसे शांत करवाता है और कहता है कि मैं रिचल और उसकी बेटी को बचाने के लिए फिर से लड़ने के लिए तैयार हूँ। थोड़ी देर बाद डफी घर के बाहर अकेले बैठा था। तभी रिचल उसके पास आती है और उससे कम सोने का कारण पूछती है। डफी उसे कहता है कि जब मैं सोता हूँ तो मुझे अफ़गानिस्तान के वॉर के भयानक सपने आते हैं और मैं अक्सर अपने मरे हुए साथियों के चेहरे देखता हूँ। वही उधर हम देखते हैं कि मैक्स और फॉस्को डफी के लिए एक बड़ी लड़ाई की योजना बना रहे थे ताकि उससे मिलने वाले पैसों की मदद से वो पार्कर के सभी कर्जे चुका सके और अपनी सिस्टर को बचा सके। अपनी समस्याएँ सुनने के बाद फॉस्को इस काम को करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन बदले में उसे थर्टी परसेंट हिस्सा देना होगा। अब अगले दिन फॉस्को पार्कर के पास आता है और उसे मैक्स के प्रस्ताव के बारे में बताता है। साथ ही अपना वो मुद्दा समझाने के लिए फॉस्को पार्कर के अहंकार को थोड़ा खटका देता है। वो कहता है कि अगर तुम अपनी पिछली हार का बदला नहीं लेते तो लोग तुम्हें कायर कहेंगे। बताओ क्या तुम एक कायर हो? इसे सुनकर पार्कर तुरंत गुस्सा होने लगता है और कहता है कि तुम लड़ाई का इंतज़ाम करो, मैं खुद FIGHTER लाऊँगा। इसी शाम को एक लड़ाई अरेंजमेंट की जाती है, जहाँ सभी अमीर लोग पैसे लगाने पहुँचते हैं। उस समय लिंक्स और पार्कर भी वहीं पर मौजूद होते हैं। उन दोनों को यकीन था कि डफी इस बार तो नहीं जीत पाएगा, लेकिन फिर भी लिंक्स उसे कहती है कि अगर डफी गलती से भी इस लड़ाई को जीत गया तो तुम्हें ही सारे पैसे देने होंगे। लेकिन तब पार्कर कहता है कि नहीं नहीं डार्लिंग, इतनी जल्दी नहीं। वो लिंक्स को बताता है कि मेरे पास तुम्हारे गैर कानूनी कामों का पूरा कच्चा पिट्टा मौजूद है, मेरे पास सारे सबूत है, मैं तेरे सारे सीनियर्स को पकड़वा दूँगा। वही दूसरी ओर हम देखते हैं कि कूड़ा फेंकते वक्त रेचल को कूड़ेदान में पड़ा रिग्स का बैग मिलता है जो पैसे से भरा है। असल में उसकी बेटी ने इस बैग को छुपा दिया था क्योंकि वो रिग्स के बर्ताव से नाराज थी। इसके लिए वो बाद में माफी मांगती है। उधर फॉस्को मैच से पहले डफी को किसी भी हालत में लड़ाई जीतने को कहता है क्योंकि उसने उसकी जीत पर फाइव मिलियन डॉलर्स लगाए हैं। इस बार डफी के सामने एक पुलिस ऑफिसर है। मुकाबला थोड़ी देर भी टक्कर का नहीं चला क्योंकि डफी बड़ी ही आसानी से उस ऑफिसर को हरा देता है, जिसके बाद वहां पर भगदड़ मच जाती है और इस भगदड़ का फायदा उठाकर मैक्स और डफी भी वहां से निकल जाते हैं। रास्ते से ही मैक्स रिचल को फोन करके अपना सामान पैक करने को कहता है। वहीं उधर रिचल मैक्स को उस बैग के बारे में बताती है, पर मैक्स कहता है कि बैग को छोड़ो, अपना बैग पैक कर लो, हम इस शहर से निकलने वाले हैं। थोड़ी देर बाद जब वो रिचल को लेने घर पहुंचते हैं तभी पुलिस की एक गाड़ी उन पर हमला कर देती है, जिसमें गोली सीधा जाकर रिचल की बेटी को लगती है। जिसके बाद मैक्स एम्बुलेंस बुलाकर उसे तुरंत ही हॉस्पिटल भेज देता है। एम्बुलेंस के जाने के बाद मैक्स अपनी सारी परेशानी को खत्म करने का फैसला करता है। उधर फॉस को लड़ाई के सारे पैसे लेकर फरार होने ही वाला होता है कि तभी लिंक्स का एक आदमी उसे गोली मारकर उसके सारे पैसे छीन लेता है। वही थोड़ी देर बाद डफी और मैक्स डफी के दोस्त डॉन से मिलते हैं और उसे सारी बात बताने के बाद डफी उससे हथियारों का जुगाड़ करने को कहता है। पर डॉन कहता है कि जुगाड़ कहाँ से करना है, सारी हथियार तो गाड़ी में पड़े हैं, मैं तुम दोनों के साथ इस लड़ाई में आना चाहता हूँ। जिसके बाद डफी साफ़ इनकार कर देता है। डफी ने अफ़गानिस्तान में उसकी जान बचाई थी और इसीलिए वो कहता है कि चाहे जो भी हो जाए मैं तेरे साथ ही चलूँगा। इसके बाद वो तीनों सीधा पार्कर के ऑफ़िस पहुँच जाते हैं, जहाँ पार्कर उन्हें बताता है कि लिंक्स और उसके साथी भी उस पर हमला करने के लिए यहीं पर आने वाले हैं और उसके इतना कहते लिंक्स और उसके आदमियों ने उन पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। लड़ाई के बीच लिंक्स पार्कर को गोली मार देती है, जिसके बाद वो मैक्स को कैदी बनाकर डफी से हथियार छोड़ने को कहती है। पर तभी मैक्स बड़ी ही चालाकी से लिंक्स को गोली मार देता है। वो तीनों अपनी सभी दुश्मनों को खत्म कर देते हैं, पर इस लड़ाई में डॉन भी मारा जाता है। अब अगली सुबह मैक्स अपने सिस्टर से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाता है, जहां उसकी बेटी को होश आने के बाद उन्हें वापस घर भेज दिया जाता है और रिचल को डफी की लिखी हुई एक लेटर मिलती है, जिसमें वो इतने दिनों तक उसे अपने घर पर रखने के लिए उनका धन्यवाद करता है और बैग में मिले पैसों को अच्छे से इस्तेमाल करने को कहता है। साथ ही हमें पता चलता है कि वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ चुके थे, क्योंकि अपनी लेटर की आखिरी लाइनों में उसने वादा किया है कि वो जल्द ही वापस आएगा और उससे शादी करेगा। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको एक कहानी कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसी मूवी एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।